हेलो एवरीवन तो यहाँ पर आज से मैं स्टार्ट करने वाली हूँ एक न्यू सीरीज़ जिसके अंदर आपको मिलेंगे इंडिया की डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स की लोकल डिशेस। तो यहाँ पर जैसे कि आपको पता है India is a beautiful country और इतनी डाइवर्स है इसका क्यूजीन। तो सबसे पहले हमारी गड्डी पहुँची है हिमाचल प्रदेश में। तो आज हम यहाँ पर बनाने वाले हैं हिमाचल प्रदेश की लोकल डिश जिसका नाम है सिड्डू। तो यहाँ पर सिड्डू ही मैंने क्यों पिक किया, क्योंकि अभी मैं हाल ही में मनाली गई थी तो वहाँ पर ये एक तरह से स्ट्रीट फूड है और नॉर्मली भी हिमाचल प्रदेश में बहुत खाया जाता है। सिड्डू एक बेसिकली एक हिमाचल प्रदेश की पॉपुलर डिश है जो कि स्पेशली विंटर्स में खाई जाती है और इसमें प्योर घी डलता है और एक तरह की स्टीम्ड बन होता है जिसके अंदर डिफरेंट टाइप की फिलिंग होती है। फिलिंग में एक हमारी दाल की फिलिंग भी होती है और कहीं कहीं जगह पे ये स्वीट सिड्डू भी बनता है जो ड्राई फ्रूट्स और गुड़ से बनता है। तो यहाँ पर ये जो डिश है बहुत ही फेमस है और बहुत ही अमेजिंग टेस्टी एकदम फिलिंग रेसिपी है, ये बहुत ही स्वाद होती है। तो यहाँ पर आइए आज बनाना हम स्टार्ट करते हैं सिड्डू। ये एकदम फ्लफ़ी सा बनता है, बिल्कुल जैसे एक ब्रेड होती है, जैसे नॉर्मल हमारा कुलचा होता है, बट बहुत ही फ्लेवर होता है इसके अंदर। और इसके अंदर फिलिंग जो होती है अलग अलग तरह की होती है। कोई कोई लोग दाल की फिलिंग करते हैं, कोई कोई लोग यहाँ पे अगर मीठा सिड्डू खाना है तो आप इसके अंदर खोया, गुड़, नारियल, इन सब की फिलिंग भी कर सकते हैं। और आप चाहें तो इसके अंदर पनीर या फिर आलू की फिलिंग भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो मैंने आज सिड्डू बनाया है वो बनाया है नमकीन सिड्डू। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने ईस्ट जो होता है उसको थोड़ी देर के लिए मेरे को 10 से 15 मिनट के लिए भिगो कर रखना है। हल्का सा मैंने गर्म पानी यूज़ किया है। यहाँ पे मैंने आधी से थोड़ी सी ज़्यादा चम्मच, थ्री फोर्थ जो स्पून होती है वो मैंने यहाँ पे लिया है ईस्ट। ईस्ट आपको किसी भी नॉर्मल शॉप पे मिल जाएगा। उसको मैंने हल्के से वार्म वाटर के अंदर थोड़ी देर के लिए घोल कर यहाँ पे रखा है। इसको 15 मिनट के लिए आप रेस्ट करने दें, जिससे कि ये हमारा जो ईस्ट का मिक्सचर है ये बढ़िया तरीके से रेडी हो जाए। तब तक हम कर लेते हैं इसका जो बाहर का बन है उसकी प्रिपरेशन। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है नॉर्मल आटा। सिड्डू नॉर्मली जो है मनाली में या फिर आपके हिमाचल प्रदेश में इसका आटा अलग से मिलता है, बिल्कुल बारीक वाला आटा होता है। पर मैंने यहाँ पे जो नॉर्मल आटा होता है एक कटोरी वो वाला आटा लिया है और बिल्कुल सेम साइज़ में मैंने एक कटोरी यहाँ पे लिया है मैदा। तो यहाँ पर इसका अगर आप मैदा में बनाना चाहते हो तो आप इसको नॉर्मल मैदा में बना सकते हो। आटे वाले भी यहाँ पे सिड्डू बनते हैं, तो आप जिस भी तरह से आप बनाना चाहते हो वो बना सकते हो। थोड़ा सा मैं इसके अंदर डालूंगी नमक। इसके अंदर आप चीनी भी डाल सकते हो, मैंने चीनी अभी नहीं डाली है। अब यहाँ पर मैंने जो मिक्सचर रखा था उसको मैंने डाल दिया है। अब बिल्कुल हल्के से गर्म पानी, बिल्कुल वार्म वाटर जो होता है उससे मैं इसका एक सॉफ्ट सा आटा गूंद दूंगी। टाइट आटा नहीं गूंदना है हमको, बिल्कुल हल्का हल्का धीरे धीरे हाथों से मेरे को यहाँ पे आटा गूंदना है। सिद्दू जो है बहुत ही बढ़िया सी एक ये एक बेसिकली ये सर्दियों में खाया जाता है। कहते हैं कि वहाँ के लोग जो है बहुत सर्दी पड़ती है तो इसको खाकर वहाँ की उन लोगों की बॉडी जो है वो वार्म रहती है। बट इस सिड्डू नॉर्मली भी आप खा सकते हैं। ये देखिए मेरा आटा जो है हल्का सॉफ्ट सॉफ्ट आटा गूंद कर एकदम रेडी है। इसके ऊपर मैं हल्का सा थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल या घी लगाएंगे ताकि ये हमारा जो आटा है एकदम बढ़िया तरीके से हमारा बनकर तैयार हो जाए और उसको रेस्ट करने के लिए रखना है कम से कम दो घंटे के लिए, जिससे कि ये हमारा एकदम फ्लफ़ी सा हो जाए। अब मैं यहाँ पे कर रही हूँ सिड्डू के साथ जो स्पेशल चटनी बनती है उसकी प्रिपरेशन। उसके लिए मैंने ले ली है एक कटोरी मूंगफली, भुनी हुई मूंगफली ली है और चने की दाल जिसको मैंने भिगो कर रखा था, आधी कटोरी चने की दाल ली है और यहाँ पे मैंने लिए हैं थोड़े से अखरोट। यहाँ पे मैंने तीन अखरोट जो होता है उन, उनको ले लिया है। उसके बाद यहाँ पे डाली है मैंने पाँच से छः कली लहसुन, दो हरी मिर्च और थोड़ी सी दही। अब यहाँ पर हल्का सा नमक डालने के बाद इसकी मैं बना लूँगी प्यूरी। एकदम हल्की सी आपको पानी डालकर इसको पीस लीजिए, बढ़िया सी ये चटनी फ्लेवरफुल एकदम चटनी आपकी बनकर रेडी हो जाएगी। तो इसके अंदर जो वॉलनट का फ्लेवर है वो बहुत ही बढ़िया सा इस चटनी को स्वाद देगा। अब यहाँ पर इसकी फिलिंग की प्रिपरेशन कर लेते हैं। जो authentic फिलिंग होती है वो बनती है दाल से, उड़द दाल से, पर मैंने वो फिलिंग ना यूज़ करके यहाँ पे मैंने लिया है नॉर्मल जो बेसन वाली भुजिया आती है उसकी फिलिंग कर रही हूँ। उसको मैंने थोड़ा सा दरदरा यहाँ पे पीस लिया है। उसके अंदर डाल रही हूँ मैं प्याज, बहुत सारा धनिया, जिससे कि धनिया का फ्लेवर तो वैसे ही बहुत बढ़िया आता है। और कुछ यहाँ पर मैंने हरी मिर्च डाली है, थोड़ी सी दो, यहाँ पे दो जो है नॉर्मल हरी मिर्च डाली है। हरी मिर्च आप अवॉइड भी कर सकते हैं। और थोड़े से वॉलनट्स डाले हैं। वॉलनट्स यहाँ पे जो है इस फिलिंग के अंदर थोड़ा सा क्रंच देंगे, अनियन से भी बहुत ही बढ़िया क्रंच आएगा इस फिलिंग के अंदर। और ये हो गई है मेरी फिलिंग रेडी। आप चाहते हैं तो इसके अंदर पनीर, आलू, जो भी आपको फिलिंग पसंद है वो फिलिंग कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया सी ये फिलिंग हमारी बनकर रेडी हो गई है। तो ये देखते हैं तब तक हमारा आटा जो है वो भी रेडी हो गया है। इसको दो घंटे हो गए हैं। देखिए एकदम फूल कर कितना बढ़िया हमारा फ्लफ़ी सा आटा ये तैयार हो गया है। अब यहाँ पर इस आटे को जो है बिल्कुल हल्के हाथ से आपको उठाना है, इसको ज़्यादा मैश नहीं करना, बिल्कुल हल्के से हाथ से इसको उठाना है। और इसको मैं फोर पार्ट्स में, इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लूँगी। हल्का सा मैंने यहाँ पे तेल लगाया है अपने हाथों के ऊपर और इसको फोर इक्वल पार्ट्स में मैं डिवाइड कर लेती हूँ। जो मैंने पोर्शन लिया था उससे बने थे फोर सिद्धू, यानी कि चार सिद्धू बने थे। तो आप जितने भी आपको सिद्धू बनाने हैं उस हिसाब से आप आटे का नाप इसके अंदर रख सकते हैं। इसको मैं हल्की सी एक पीढ़ी बनाऊंगी और इसके जो है नॉर्मल तरीके से इसको जो बेलना होता है बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होता है। बस हाँ, थोड़ा सा आटे को गूंद कर रखना पड़ता है दो घंटे के लिए, उसके बाद तो ये एकदम झटपट बनकर तैयार हो जाता है और बहुत ही बढ़िया लगता है। रेसिपी को पूरा देखना मत भूलें, जिससे कि आपको पता लगे कि हर स्टेप में क्या-क्या करना है। तो यहाँ पर मैंने लगा लिया है बेलन पे थोड़ा सा घी, जिससे कि हमारा सिड्डू जो है बढ़िया तरीके से प्रिपेयर हो। अब इसको मेरे को बेलना है, याद रखिए पतला नहीं बेलना इसको। सिद्धू की जो ब्रेड होती है वो थोड़ी थिक ही रहती है, बिल्कुल थोड़ा सा मोटा मोटा ही आपको इसको बेलना है, बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से बेलना है, ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना है। तो ये आपका जब इतना देखिए ये मोटाई रहनी चाहिए सिद्धू की, जिससे कि ये ब्रेड हमारी फूलेगी। अब इसके अंदर मैं यहाँ पर फिलिंग डाल दूँगी, जो भी फिलिंग आपने बनाई है अपने अकॉर्डिंग। आप चाहें तो मीठी फिलिंग भी बना सकते हैं, मीठा सिड्डू भी बहुत स्वाद लगता है, बट मैंने यहाँ पे नमकीन बनाया है। बट ऊपर की जो ब्रेड बनाने का प्रोसीजर है वो एकदम सेम रहेगा। फिलिंग आप अपनी चॉइस की रख सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आपने गुजिया खाई है तो बिल्कुल वही प्रोसेस है। गुजिया की तरह इसको मैंने सर्कल को हाफ में फोल्ड कर दिया है, सेमी सर्कल शेप में फोल्ड कर दिया है। अब इसके जो आसपास के यहाँ पे किनारे हैं इनको मैं सील कर दूँगी जिससे कि हमारी फिलिंग निकले ना। और जैसे गुजिया में हम शेप बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही इसको रोल रोल करके यहाँ पर मैं अच्छी तरह से सील कर दूँगी जिससे कि हमारी स्टफिंग जो है वो बिल्कुल भी निकले ना। आप चाहें तो नॉर्मल फोक की हेल्प से भी इसको कर सकते हैं। तो जो भी आप शेप चाहें इसमें, जैसे मैंने यहाँ पे ये जो है सेमी सर्कल वाला सिड्डू बनाया, आप चाहते हैं तो आप नॉर्मल इसको गोल सिड्डू भी बना सकते हैं। तो शेप यहाँ पर जो बेसिकली होती है नॉर्मल शेप जो मैंने खाई थी हिमाचल में वो तो यही वाली शेप में थी, आप चाहें तो नॉर्मल शेप भी बना सकते हैं। इसी तरह से मैं अपना जो दूसरा सिड्डू है वो भी कर लेती हूँ प्रिपेयर। बस याद रखें जब भी सिड्डू बनाएं इसकी जो थिकनेस है वो थोड़ी सी मोटी रहेगी, जिससे कि हमारी जो ब्रेड है जब स्टीम हो तो बढ़िया सी फ्लफ़ी सी हमारी ब्रेड बनकर तैयार हो। तो ये रेसिपी देख रहे हैं आप Sudha's Rasoi पर। अगर आपको ये सीरीज़ का पहली वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक करें, मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। मुझे इस टाइम पे आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, ताकि और मुझे इससे क्या होता है मोटिवेशन भी मिलता है कि मुझे न्यू न्यू वीडियोस डालनी है। तो, आ, तो आपके लिए ही मैं डाल रही हूँ ये हम मेरी जो न्यू प्लेलिस्ट है स्टेट वाइज प्लेलिस्ट, उसकी बहुत बढ़िया बढ़िया हर स्टेट की रेसिपीज़ मैं इस यहाँ पर डालने वाली हूँ इस प्लेलिस्ट के अंदर। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने उठाई है हिमाचल प्रदेश की फेमस लोकल डिश, ये है सिड्डू, जो कि बहुत ही आसानी से बनकर तैयार होता है और आप इसको एक बार तो बनाकर ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही बढ़िया ये ब्रेड बनकर तैयार होती है, यकीन मानिए बहुत ही पसंद आने वाली है आपको। तो इसी तरह से मैंने यहाँ पे देखिए दो सिड्डू बना लिए हैं। अब यहाँ पर इसको स्टीम करना है। मैंने नॉर्मल जो हमें पतीला होता है उसके ऊपर छलनी रख के इसको स्टीम किया है। स्टीम करने में पंद्रह से बीस मिनट लगते हैं और ये बढ़िया तरीके से आपका स्टीम हो जाएगा। बिल्कुल फुल फ्लेम पे मेरे को स्टीम करना है। और देखिए मेरा सिड्डू एकदम रेडी है, कितना फ्लफ़ी बना है, कितना बढ़िया बना है। ये देखिए अब इसमें मैं लगा लेती हूँ कट, क्योंकि इसके ऊपर मैं डालूँगी घी, देसी घी। देसी घी से सिड्डू का जो फ्लेवर है वो इतना बढ़ जाएगा और इसको इस मूंगफली की चटनी के साथ तो देखना क्या मज़ा ही आएगा। इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ पेरी पेरी मसाला। आप नॉर्मल मसाला कोई भी आप डाल सकते हैं, मैंने पेरी पेरी डाला है थोड़ा एक्स्ट्रा फ्लेवर के लिए। और यहाँ पे मैंने डाल दिया देसी घी, जिससे कि अंदर तक जो मैंने कट्स लगाए हैं देसी घी अंदर तक चला जाए और बहुत ही बढ़िया लगे। ये देखिए चटनी के साथ सिड्डू का मज़ा लीजिए और एक बार ये रेसिपी मेरे कहने पर तो ज़रूर ट्राई करिए। तो जल्द ही मैं आऊँगी अपने इस चैनल Sudha's Rasoi पर एक और स्टेट की वीडियो लेकर। स्टेट वाइज इस सीरीज़ में मैं जल्दी आने वाली हूँ एक और मज़ेदार रेसिपी लेकर। तो let's see, और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपके अकॉर्डिंग अब अगला स्टेट कौन सा होना चाहिए। तो टिल then stay tune, मेरी वीडियो देखते रहिए और लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।